हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Vini Rawat vlogs. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। और आज के दिन की शुरुआत मेरी हो रही है henna से। आज मैं अपने बालों में जो है henna लगा रही हूँ, क्योंकि बहुत दिन हो गए थे मैंने बालों में जो है henna वगैरह नहीं लगाया था या कुछ भी नहीं लगाया था, तो बाल ना बहुत ड्राई और फ्रिजी हो रखे थे। तो मैंने सोचा कि आज थोड़ा सा मैं अपने बालों की केयर कर लेती हूँ। मैंने रात को ही जो है मेहंदी भिगो दी थी और ये मेरी एक छोटी सी लोहे की कढ़ाई है, इसी में मैं जो है हमेशा मेहंदी भिगोती हूँ, क्योंकि लोहे की कढ़ाई जो है अच्छी मानी जाती है मेहंदी भिगोने के लिए, क्योंकि उसका अपना भी कलर होता है लोहे की कढ़ाई का, तो वो भी थोड़ा छोड़ती है, थोड़ा henna का कलर मिक्स होके, तो वो अच्छी और हमारे बालों के लिए अच्छी होती है। तो वही मैंने आज जो है सुबह सुबह अयाना को स्कूल भेज दिया है, वो अपने स्कूल चली गई है। और अब मैंने कहा पहले मैं अपने बालों में जो है मेहंदी लगा लेती हूँ और उसके बाद जो है मैं बाकी के काम स्टार्ट करूँगी। जो मेरा वेटिंग टाइम है सिर धोने तक का, वो थोड़ा मेरा सेव हो जाएगा और उसी बीच मैं अपने सारे काम बाकी के कर लूँगी। आज की दिया बत्ती जो है वो अयाना ने ही कर दी थी सुबह स्कूल जाते टाइम, क्योंकि मैंने उसको बोला था कि मैं जो है आराम से नहाऊंगी तो आप जो है दिया बत्ती कर दो। वैसे तो वो कई बार करके ही जाती है, लेकिन कई बार देर हो रही होती है सुबह सुबह तो वो नहीं करती है, तो आज उसने ही दिया बत्ती कर दी थी। तो मैं थोड़ा सा इस चीज़ के लिए रिलैक्स हो गई। मैंने कहा चलो अब मैं जो है आराम से अपना घर का सारा काम कर लेती हूँ और उसके बाद जो है फिर मैं नहाऊँगी। और पहले मैंने अपने लिए भी ब्रेकफास्ट बना लिया और मैंने और मेरे हस्बैंड ने, हम दोनों ने ही ब्रेकफास्ट वगैरह भी कर लिया है। अब तो अब मैं थोड़ा सा अभी फ्री थी, मैंने कहा चलो मैं पहले मेहंदी लगाती हूँ आराम से और फिर मैं बाकी सफाई वाला काम स्टार्ट करूँगी। मेहंदी में ना मैंने एक अंडा भी डाल दिया था। कई बार तो मैं जो है कर्ड भी मिला लेती हूँ, लेकिन आज अंडे थे घर पे तो मैंने कहा पहले अंडा ही मिला लेती हूँ, क्योंकि उससे ना बाल बहुत शाइनी, सिल्की और सॉफ्ट हो जाते हैं अगर मैं मेहंदी में जो है एग या कर्ड मिला देती हूँ साथ में। तो ज़्यादा तो मैं कुछ करती नहीं हूँ hair care के लिए, बस ये है कि 1-1.5 महीने में मैं जो है henna वगैरह लगा लेती हूँ बालों में और उसमें इसी तरीके से अंडा या फिर दही वगैरह मिला लेती हूँ। और इसके अलावा जो है कभी कभी जो होता है, मैं जो है अगर मेरे पास टाइम होता है तो मैं नहाने से पहले जो है बालों को सिर धोने से पहले दही लगा लेती हूँ बालों में थोड़ा, तो उससे ना बाल थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं, जो रफनेस होती है बालों की वो ठीक हो जाती है और ड्राइनेस भी ठीक होती है, थोड़ा मॉइस्चर होते हैं बाल। दोस्तों मैं बहुत दिनों से रही थी henna लगाने की, लेकिन ना कई बार टाइम नहीं मिल पा रहा था और कई बार मैं जो है henna भिगोना भी भूल जा रही थी। फिर और ये होता था कि कई बार जल्दबाजी रहती थी काम वाम करने की, तो फिर ये रहता था कि यार 2-3 घंटा वेट करना पड़ेगा, तो इस चक्कर में रह जा रहा था। लेकिन आज मैंने जो है पूरा मन बना रखा था कि नहीं आज मैंने जो है बालों में henna अप्लाई करनी ही है, तो मैंने रात को ही भिगो के रख दी थी। तो फिर इसलिए अभी जो है सीधा उठा के मैंने बस अंडा डाल के उसे यूज़ करना स्टार्ट कर दिया। वैसे तो मैं जो है बालों का प्रॉपर पार्टीशन करके फिर एक एक पार्टीशन में जो है फिर मैं यूज़ करती हूँ henna को, लेकिन आज मैंने जो है पार्टीशन नहीं किया और मैंने एज़ it is जो है लगाना स्टार्ट कर दिया बिना पार्टीशन के, बस कंघी से कॉम कर लिया था बालों को। तो अब यह है कि थोड़ा सा मैं लगाती रहती हूँ तो मेरे को थोड़ा सा हैबिट भी हो गई है, हैबिचुअल हो गई हूँ, तो मुझे पता रहता, आइडिया हो जाता है कि मुझे कहाँ से बाल लेने हैं और कितना जो क्वांटिटी के लेने हैं। तो इस वजह से अब इतनी रिक्वायरमेंट नहीं रहती है कि पार्टीशन करूँ करके प्रॉपर। तो मेहंदी तो लग गई है मेरी, अब बस इसको 2 घंटा रख के उसके बाद मैं अपना हेड वॉश कर लूँगी। और अब आ गई हूँ मैं बालकनी में, और ये देखिए आज मेरी बालकनी जो है पूरी फैली हुई है। मैंने इसमें जो है अपना इंडोर प्लांट था वो भी रखा हुआ है, क्योंकि धूप में रखना हो रहा था तो मैंने इसे कल रख दिया था धूप में। और इसके अलावा मेरी ये जो ये सीटी है ना, ये भी मैंने बाहर रख दी थी, क्योंकि इसको इसके पापा ने, यानी कि पापा ने थोड़ा सा पेंट भी किया था, तो ये तब से बाहर ही रखी हुई थी उसको सुखाने के लिए। फिर आज मैंने इनको बोला कि इसको अंदर कर दो, मुझे बालकनी थोड़ा साफ़ करनी हो रही है, क्योंकि इस चक्कर में ना वो साफ़ भी नहीं हो पा रही थी और बहुत गंदगी हो गई थी, और बीच में यह बारिश भी हो रही थी तो उस वजह से भी मिट्टी मिट्टी हो गई थी और कुछ जो है प्लांट्स की मिट्टी भी वहाँ पे गिर गई थी। तो मैंने कहा आज मैं जो है अच्छे से बालकनी साफ़ करूँगी। तो यहाँ का जो जितना भी सारा फैला हुआ सामान था वो मैंने हटाया, और जो पेंट वेंट का सामान था वो फिर अयाना के पापा ने भी हटा के साइड किया। घर के जो भी ओपन एरियाज़ होते हैं वो बहुत जल्दी गंदे होते हैं, और आजकल बरसात का टाइम है तो बरसात से भी जो है मिट्टी वगैरह हो जाती है बालकनी में। तो मेरी तो ये 2-3 दिन से मैंने इसको वॉश नहीं कर पाई थी, क्योंकि यहाँ सामान रखा हुआ था तो मैं उसको जो है साफ़ नहीं कर पा रही थी। फिर आज मैंने जो है सारा सामान जो है समेट के थोड़ा, सबसे पहले तो मैंने जो है गमलों को पानी दिया, क्योंकि वो थोड़े से सूख से रहे थे पानी की वजह से, तो मैंने पहले उनको पानी दिया और फिर उसके बाद बालकनी धोई थोड़े अच्छे से। आज ज़्यादा गंदी हो रही थी बालकनी, तो झाड़ू पोछे से वो जो है इतनी साफ़ नहीं होती, इसलिए मैंने थोड़ा सा जो है बाल्टी में पानी ला के वहाँ पे पानी वानी डाल के उसे अच्छे से साफ़ किया, और वहाँ की जो भी गंदगी थी वो फिर नाली से हटा के उसको मैंने एक पन्नी में डाल के फिर जाके कूड़े में फेंका। कई बार तो यहाँ पे लोग जो है ऊपर से भी कूड़ा फेंक देते हैं, तो वो भी एक अलग गंदगी रहती है, क्योंकि ये जो फ्लैट सिस्टम है इनमें ना ये मल्टी जो स्टोरीज़ होती है ना, इसमें फिर ये एक प्रॉब्लम रहती है कि ऊपर वाले जो है वो कूड़ा ज़रूर फेंक देते हैं।
आज घर में जो है बहुत चींटियाँ आ गई थी जगह जगह, किचन में भी और हॉल में भी। तो मैंने जो है ये हल्दी डाल रखी है ये अपनी बालकनी के मेन गेट पे, छोटी बालकनी के गेट पे और किचन में, क्योंकि जो है हल्दी से चींटियाँ जो है भाग जाती हैं। अब उनको मैं पानी से बहाना मुझे अच्छा नहीं लगता या फिर उनको मारना भी अच्छा नहीं लगता है, लेकिन वो इतनी सारी चींटियाँ आ गई थी तो मैं क्या करती, फिर मैं हल्दी डाल देती हूँ। बरसात के टाइम पे ना आ जाती है चींटियाँ भी, मेरे लास्ट ईयर भी आई थी, तो वही मैं फिर हल्दी डाल देती हूँ तो उससे जो है वो फिर चली जाती है, फिर थोड़ा नहीं आती है जब तक हल्दी होती है। इसलिए मैं फिर 2-4 दिन तक हल्दी डाल के ही रख देती हूँ ताकि वो चींटियाँ अपने आप ही भाग जाएँ, क्योंकि अब उनको क्या करोगे, अब ऐसे आ जाती है घर में चींटियाँ। तो फिर कल अयाना ने जो है कुछ मीठा फ्रूट वगैरह खा के वो शायद गिरा भी दिया, इस वजह से भी ये आ गई हैं चींटियाँ। और इसके अलावा ना मेरे हस्बैंड से जो है वो एक खांसी की दवाई थी वो गिर गई थी हाथ से, तो पूरे ना थोड़ा हॉल में और किचन में ना वो थोड़ा उसकी छींटें चली गई थी। अब जहाँ जहाँ दिखी थी वहाँ तो हमने साफ़ कर ली थी, लेकिन ना अब फिर भी कई जगह वो और छींटें आ गई होंगी जो हमें नहीं दिखी, तो इस वजह से भी शायद ये चींटियाँ आ गई हैं आज घर में। तो फिर वही मैं सुबह उठ के देखा, मैंने पूरा हॉल और किचन जो है बहुत चींटियाँ चल रही थी। अब मैं उसकी वीडियो तो शूट नहीं कर पाई क्योंकि अब वो देख के ना एकदम से दिमाग में नहीं आता है कि वीडियो क्लिप ले लो एक। फिर बाद में मैंने जो है हल्दी डाल दी तो उससे क्या है कि वो भाग गई थी, लेकिन अभी भी स्टिल हैं कुछ छोटी छोटी हैं, वो अब वीडियो में आ भी नहीं रही हैं, दिख भी नहीं रही हैं। किचन में जो है ये रात के धुले हुए बर्तन थे, तो सबसे पहले तो मैंने जो है उनको उल्टाया, जगह पे रखा, क्योंकि कुछ तो अभी नीचे नीचे के ना थोड़े गीले भी थे, उनका पानी अभी सूखा नहीं था। फिर वो कपड़े से पोंछ के फिर मैंने वो रखे, क्योंकि ऐसे गीले कई बार ज़्यादा गीले होते हैं तो फिर उन्हें पोंछना ही पड़ता है। तो और फिर अभी मैंने साथ के साथ फिर मैंने सोचा कि दाल भी चढ़ाई देती हूँ, क्योंकि दाल बनी रहेगी तो फिर राइस बनाना तो इजी रहता है। तो आज मैं जो है ये चना और उड़द की दाल बना रही हूँ, तो वही फिर मैंने चढ़ाने के लिए नमक, हल्दी, मिर्च वगैरह डाल के अब इसको जो है मैं एक टमाटर डाल के इसको उबालने के लिए रख देती हूँ। और जब तक ये उबलेगा तब तक जो है मेरे और भी छोटे छोटे काम हो जाएंगे। काम करते करते मुझे जो है थोड़ी प्यास भी लग गई थी, मैंने बहुत देर से पानी भी नहीं पी रखा था। मैंने मॉर्निंग में ही जो उठने के बाद पानी पीती हूँ, मैंने वही पिया था। तो फिर मुझे याद आया कि यार बहुत देर हो गई मैंने पानी भी नहीं पिया, तो फिर मैंने कहा थोड़ा सा एनर्जी ड्रिंक बनाती हूँ। तो फ्रिज में से मैं पहले जो है ठंडा पानी लेके आई, क्योंकि एनर्जी ड्रिंक तो ठंडे पानी में ही अच्छी लगती है। और मैंने लिया ग्लूकॉन डी, क्योंकि मैं गर्मियों में पी लेती हूँ ग्लूकॉन डी वगैरह कभी भी बना के, थोड़ी सी उससे ना अच्छी एनर्जी सी आ जाती है। कई बार बीपी लो भी फील होता है तो वो ग्लूकॉन डी पी लो तो उससे अच्छा लगता है। फिर मैं पहले जो है वही बना के मैंने अपने लिए और अपने हस्बैंड के लिए एक एक गिलास ग्लूकॉन डी बनाया।
हस्बैंड का मेरे जो है वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, तो उनका काम तो घर से ही होता है। तो ये है कि वो थोड़ा लेट लॉगिन करते हैं, वही 12:30 के आसपास लॉगिन टाइम है उनका, तो उसके बाद ही लॉगिन करते हैं। तो फिर तब तक जो है वो ऐसे थोड़े मेरा हेल्प भी कर देते हैं कामों में। एक बार जो है कपड़े वगैरह डालने होते हैं बाहर सुखाने के लिए, तो वो वाला काम कर देते हैं, या फिर छोटे मोटे जो कुछ सामान पानी लाना होता है नीचे से, दूध वगैरह, तो वो सारे काम जो है वो कर देते हैं। तो इस चीज़ की मुझे ना जब से वो घर से उनका वर्क फ्रॉम होम चल रहा है तो मुझे काफ़ी हेल्प मिल जाती है इन चीज़ों में, वरना अदरवाइज़ जो है पहले मुझे खुद ही करना पड़ता था, जाना पड़ता था मार्केट अगर कुछ लेना भी होता है। तो अब थोड़ा सा आसान हो गया है, थोड़ा सा मैं उनको बोलती हूँ, थोड़ा सा मैं थोड़ा रिलैक्स हो गई हूँ इस चीज़ के लिए। और जब मैं ये ड्रिंक बना के उनको सर्व करने लगी तो वो मुझे छेड़ते हुए बोलते कि आज तुम ये इतनी सेवा कैसे करने लगी मेरी, मुझे तुमसे इतनी एक्सपेक्टेशन नहीं थी। वो क्या है ना कि फ्रूट्स वगैरह ज़्यादातर वही काटते हैं, मैं तो भूल जाती हूँ, फ्रूट्स खाना ही भूल जाती हूँ। तो उनको पता है कि ये तो खाती है नहीं और भूल जाती है, तो वो फिर अपने लिए भी मेरे लिए भी जो है फ्रूट्स काट लेते हैं और फिर तब देते हैं, सर्व करते हैं। तो तभी आज वो बोल रहे थे कि आज तुमने कैसे बना लिया। कल मैंने कपड़े धो के जो है बाहर डाले हुए थे, लेकिन ना बारिश आ गई थी तो वो अच्छे से ना सूखे नहीं थे। फिर मैंने शाम को उठाए थे तो देखा था कि जो थोड़े मोटे कपड़े हैं वो गीले ही थे। फिर मैंने वो अयाना के रूम में ऐसे विंडो के पास जो है ये इसी तरीके से ग्रिल में टक कर दिए थे, टांग दिए थे, ताकि थोड़े वो सूख जाएँ, उनको थोड़ा सा हवा लग जाए। अदरवाइज़ वो फिर गीले कपड़ों में से ना स्मेल आने लगती है। तो थोड़ा मैंने उसी के रूम में फैला दिए थे कि सूख जाएंगे करके, फिर उसके बाद मैं फ़ोल्ड करूँगी। बारिश के टाइम में थोड़ा सा बस कपड़े सुखाने की प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि जो ह्यूमिडिटी होती है इस वजह से बारिश भी आ जाती है कई बार, तो उस वजह से ना कपड़े अच्छे से सूख नहीं पाते। धूप होती है तो बहुत जल्दी गर्मियों में 2 घंटे में सूख जाते हैं, लेकिन ना आजकल बारिश की वजह से कई बार नहीं सूख पा रहे, स्पेशली जीन्स वगैरह टाइप के कपड़े या थोड़ा सा जो मोटे स्टफ़ वाले कपड़े होते हैं ना, वो फिर दिक्कत करते हैं सूखने में। और मेरे तो रोज़ ही कपड़े धुलते हैं, तो ऐसे फिर क्या होता है कि वो ना ढेर हो जाता है उनका, क्योंकि फ़ोल्ड नहीं कर पाती हूँ मैं, वो गीले ही रहते हैं। फिर उन्हें ढूंढनी पड़ती है जगह कि कहाँ इनको फैलाया जाए जहाँ इनको थोड़ी हवा लगे और फिर वो ये सूखे। तो कई बार तो मैं फ़ैन चला के जो है बेड पे फैला देती हूँ अयाना की, ताकि वो थोड़ा सा उनको हवा लग जाए तो उनकी जो है स्मेल ना आए उनमें, फिर वो सिली सिली सी, अदरवाइज़ कपड़े अच्छे से सूखते नहीं ना, फिर एक ही अजीब सी सिली सिली सी स्मेल मारते हैं। अब तक जो है मेरी दाल भी अच्छे से गल गई थी और फिर मैं किचन में आ गई। और आज इस दाल में मैं लगा रही हूँ बटर का तड़का। नॉर्मली तो मैं इसमें जो है घी का तड़का अच्छा लगता है, घी में ज़ीरे वाला तड़का बहुत अच्छा टेस्टी लगता है उड़द चने की दाल में मैं वही लगाती हूँ। लेकिन ना आज क्या है कि मेरा जो घी है वो ख़त्म हो रहा है और लाना था मैं भूल गई हूँ, तो मार्केट जाना हो नहीं पाया और नीचे से भी मंगाना मैं भूल गई थी। तो फिर मैंने कहा चलो मैं बटर वाला मतलब तड़का लगाती हूँ आज इसमें।
एक कढ़ाई में मैंने बटर डाला, उसमें जीरा डाला और फिर प्याज डाल दिया और थोड़ा सा ब्राउन होने पे प्याज भुना और उसके बाद मैंने इसमें धनिया पाउडर डाल दिया। धनिया पाउडर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस दाल में। और फिर दाल डाल दी सारी। तो दोस्तों दाल मेरी बन चुकी है और अब जो है मेरे हेड वॉश करने का टाइम भी हो गया है। मुझे ऑलमोस्ट 2-2.5 घंटे हो चुके हैं मेहंदी लगाए हुए और अब मैं जा रही हूँ अपना हेड वॉश करने के लिए। और आपसे मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट व्लॉग में। आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।